एक गाव में छै अंदे आदमी रहते थे जनोंने हाथियों के बारे में सुना था लेकिन कभी उनका सामना नहीं किया था यह समझने की उत्सुक्ता में की हाथी कैसा होता है उन्होंने पास के शाही अस्तबर में जाने का फैसला किया जहां राज नाम का एक हाथी रहता था जैसे ही प्रत्यक व्यक्ती ने हाथी के अलग-अलग हिस्से को छुआ, पुरों ने विप्रीत राय बना ली. पहने आदमी ने हाथी के पैर को महसूस करते हुए कहा, हाथी एक मजबूत खम्दे की तरह होता है. दूसरे ने हाथी की पूँच को छुते हुए असम्ती जताते हुए कहा, नहीं, यहां रस्सी की तरह है, पतली और लचीरी. तीसरे ने हाथी की सुन की जाच करते हुए तक दिया, आप दोनों गलत है. हाथी एक बड़े साम की तरह होता है, लंबा और शक्तिशाली. चौथे ने हाथी के कान को महसूस करते हुए घोश्रा की, आप में से कोई भी नहीं समझता. हाथी एक पंखे की तरह होता है, चौड़ा और सपाथ. पाच्वे ने हाथी का दान्ट पकड़ते हुए जोर देकर कहा, आप सब गलत है. यह भाले की तरह सक्त और चिकना है. जटे ने हाथी की बगल को छूते हुए कहा, आप सभी आशिक रूप से सही है. हाथी एक विशाल दीवार की तरह है, धोश और भव्य. वे जोर जोर से बहस करने लगे. प्रतेक ने आश्वस्त किया कि उनका दृष्टिकोर ही एक मात्रस सत्य था. अंदे लोगों को अपनी गल्ती का एहसास हुआ और उन्होंने इस विचार को अपनाया कि हर किसी का दृष्टिकोर अधिक व्यापक समझ में योगदान देता है. कहानी का सार यहा है कि दृष्टिकोर अलग-अलग होते हैं और पूरी तस्वीर को समझने के लिए विभिन्द दृष्टिकोरों पर विचार करना आवश्चक है. अंधे आदमी और हाथी की कहानी हमें जीवन की जटिलताओं को समझने में विनम्रता, खुले दिमाग और सहयोग का महत्व सिखाती है.